स्टूडेंट्स, मैं मीनाक्षी और MOS क्लासेस में आज हम चतुर्थ पाठ यानी कि चौथा अध्याय करेंगे Sanskrit का। पाठ का नाम क्या है? हास्य बाल कवि सम्मेलनम। हास्य का मतलब होता है हंसी मजाक, बाल यानी कि बच्चों का, कवि तो आप जानते हैं पोएट को बोलते हैं, और सम्मेलन एक कंपटीशन रखा हुआ था सेमिनार की तरह। तो इसके बारे में आज हम पढ़ेंगे कि हास्य कविता जो होती है यानी कि जिसमें कॉमेडी करते हैं, मजाक करते हैं, वैसी पोएट्री से रिलेटेड एक सम्मेलन हो रहा है। तो उस सम्मेलन में कौन आए? बड़े-बड़े कवि नहीं आए हैं, उसके अंदर बालक आए हुए हैं, बच्चे आए हुए हैं उस सम्मेलन में। और वो किस तरीके से अपनी कविता के द्वारा मतलब कि ऐसे वो जोक बोलते हैं, चुटकुले बोलते हैं जिनसे कि वो लोगों को हंसी आती है। तो वहाँ का कैसा माहौल है, इस पर आधारित ये अध्याय है। तो सबसे पहले बताया गया है विविध वेशभूषाधारिणः चत्वारः बालकवयः मंचस्य उपरि उपविष्टाः सन्ति। यानी कि विविध का मतलब है कि अलग-अलग प्रकार की वेशभूषाधारिणा, अलग-अलग प्रकार के कपड़े पहने हुए चार बाल कवि मंच पर, स्टेज के ऊपर बैठे हैं। अधः श्रोतारः हास्य कविता श्रवणाय उत्सुकाः सन्ति कोलाहलं च कुर्वन्ति। और नीचे, अधः का मतलब है नीचे, ऊपर मंच है, नीचे कौन है? लोग बैठे हुए, श्रोतारः सुनने वाले, हास्य कविता सुनने के लिए उत्सुकाः बहुत एक्साइटेड है, कोलाहलम शोर, और शो च का मतलब है और, और शोर कर रहे हैं। अब देखते हैं आगे क्या बताया गया है। संचालकः अलम कोलाहलेन अद्य परम हर्षस्य अवसरः यत् अस्मिन् कवि सम्मेलनेन काव्यहन्तारः काल कालयापकाश्च भारतस्य हास्यकवि धुरंधरा समागताः सन्ति। जो संचालक है, जो स्टेज को संभालने वाला है, जो कमांड कर रहा है वहाँ पे, वो बता रहा है कि अलम कोलाहलेन मतलब कि बस करो, अब शोर मत कीजिए, लोगों को कह रहा है। अद्य यानी कि आज, परम हर्ष से बहुत हर्ष की खुशी की बात है कि क्या खुशी की बात है कि वो बोल रहा है कि इस अवसर पर कि हमारे सामने कवि सम्मेलन में, इस कवि सम्मेलन में काव्य हंतारा, काव्य की हत्या करने वाले, यानी कि जो पोएट्री है उसकी हत्या करने वाले, मतलब कि कविता के नाम पे एक तरीके से कह सकते हैं कि धब्बा, मजाक उड़ाने वाले। यहाँ पर कोई बहुत ज्ञानी लोगों का नहीं, एक हंसी मजाक से संबंधित कंपटीशन हो रहा है। इसलिए उन्होंने बोला कि का, काव्य की हत्या करने वाले और समय गंवाने वाले, मतलब वेस्ट ऑफ टाइम करने वाले जो लोग हैं, ऐसे कवि यहाँ पर आए हुए हैं, क्योंकि सारी चीज़ें हंसी मजाक से ही रिलेटेड हैं। और उसने कहा भारत से हास्य कवि धुरंधरा, हमारे भारत के जो धुरंधर है, हास्य कवि को हंसी मजाक करने वाली कविता के जो धुरंधर हैं वो आए हुए हैं। एहि करतल ध्वनिना वयम तेषां स्वागतम कुर्मः। तो हमें क्या करना चाहिए, आओ हम करतल ध्वनि का मतलब है तालियों की गड़गड़ाहट से उनका स्वागत करें। गजाधर, पहला जो कवि है वो बोलता है, सर्वे सर्वेभ्यो असी केभ्यो नमः प्रथमं तावत् अहम आधुनिकम वैद्यम। वो कह रहा है सबको नमस्कार कर रहा है। पहले यहाँ पर क्या है कि संधि की गई है। सबसे पहले संधि करने के लिए हमें शब्द मैं आपको अलग-अलग करके बता देती हूँ कि उसने क्या कहा है। सर्वेभ्य ये शब्द है, यहाँ विसर्ग आ जाएगा और अरसिक, मैंने कहा था कि एस का अर्थ होता है अ, ये संधि की वजह से होता है। तो अरसिकेभ्यो, जो जितने भी उसने कहा है सभी अरसिक, ऐसे लोगों को मैं नमस्कार करता हूँ बार बार। और रसिक का मतलब होता है जिनको रसों का ज्ञान होता है, मतलब कि पोएट्री में, कविता में जो अलग अलग रस होते हैं, छंद होते हैं, किस पद का किस बात का क्या अर्थ निकलता है, मतलब कि उसमें कौन सा भाव है, सेंस है, हंसी से रिलेटेड है, दुख से रिलेटेड है। लेकिन यहाँ उन लोगों को बोल रहा है जिनको रस के बारे में पहचान ही नहीं है, कविता के जो रस होते हैं उनकी उनको जानकारी नहीं है, उनको मैं नमस्कार कर रहा हूँ। यानी कि बोलने वाले भी बेवकूफ़ है, मतलब मजाक कर रहे हैं, और सुनने वाले भी उनकी तरह ही हैं। प्रथमम तावत अहम आधुनिकम वैद्यम, सबसे पहले वो कह रहा है कि मैं आधुनिक डॉक्टर के बारे में अपनी कविता को बताना चाहता हूँ, सुनाना चाहता हूँ। वो क्या है, उद्देश्य स्वकीयम काव्यम श्रावयामि, सुनाना चाहता हूँ, वो ये कह रहा है। तो क्या सुनाना चाहता है वो इन दो पंक्तियों में बताया गया है। इन दो पंक्तियों में बताया है कि वैद्यराज नमस्तुभ्यम यमराज सहोदर यमस्तु हरति प्राणान वैद्यः प्राणान धनानि च।
सर्वे उच्चैः हसन्ति। तो इन पंक्तियों में उसने क्या बोला? पहले कवि ने, जो पहला बालक कवि था, उसने कहा कि डॉक्टरों के राजा, वैद्य राजा, वैद्य मतलब किसको कहा जाता है? जो इलाज करता है, यानी कि डॉक्टर, उनके राजा, डॉक्टरों के राजा। और उसने कहा यमराज सहोदर, उसने बोला कि यमराज का सगा भाई, सहोदर का मतलब है सगा भाई, यानी कि जैसे डॉक्टर से भी किसी की जान चली जाती है और यमराज को भी कहा जाता है कि वो प्राण ले लेता है, तो उन दोनों को भाई भाई बता रहा है ये कवि और कह रहे हैं नमस्तुभ्यम, इनको मैं नमस्कार करता हूँ और दोनों को तुमको नमस्कार है। फिर कहता है यमस्तु हरति प्राणान वैद्य प्राणान धनानि च। उसने कहा कि जो यमराज है वो तो सिर्फ प्राणों का अपहरण करता है, हर लेता है, चुरा लेता है, लेकिन जो डॉक्टर है वो क्या करता है, दो चीज़ों को वो चुरा चुरा लेता है, प्राणों को भी और धनानी च। उसने ये बताया कि जो आधुनिक वैद्य है यानी कि जो डॉक्टर है वो क्या करता है, दो चीज़ों को चुरा लेता है, पैसों को भी, पैसे की भी हानि हो जाती है जिसका इलाज होता है और उसके प्राण भी चले जाते हैं। इस तरह से काम करते हैं आजकल के डॉक्टर। ये जब उसने बोला, यमराज से कंपेयर किया डॉक्टर को, तो इस बात को सुनकर सब हंसने लगे ज़ोर ज़ोर से कि जो यमराज है वो तो सिर्फ प्राणों को चुराता है, लेकिन डॉक्टर है वो पैसा और प्राण दोनों को चुरा लेता है, हरण कर लेता है। कालांतकः, अब क्या हुआ, अरे वैद्यास्तु सर्वत्र, जो एक दूसरा वाला कवि है वो बोलता है अरे कोई बात नहीं है। उसने अपनी बात जब शुरू की तो उसने कहा वैद्य तो सर्वत्र परंतु ते मा मादृशा कुशला जनसंख्या निवारणे ममापि काव्यम इदम शृण्वन्तु भवन्तः। तो उसने क्या कहा कि अरे डॉक्टर तो सब जगह होते हैं, परंतु जनसंख्या निवारण में मेरे समान कुशल नहीं होते, आप मेरी कविता सुनिए। अब जो दूसरा वाला है बच्चा, दूसरा कवि जो है वो कह रहा है कि चलो डॉक्टर की बात तो हो गई कि डॉक्टर ऐसे होते हैं, लेकिन मेरे जैसा जनसंख्या का निवारण करने वाला, जनसंख्या को कंट्रोल करने वाला, संभालने वाला जो है वो डॉक्टर जैसा कोई, मेरे जैसा कोई नहीं है। आप मेरी कविता को सुनो, ऐसा मेरे जैसा कुशल कोई नहीं है। तो उसने अपनी कविता में क्या कहा, उसने लिख बोला चिताम प्रज्वलिताम दृष्ट्वा वैद्यो विस्मस्य गमताम न अहं गतो न मे भ्राता कस्येदं हस्तल अघवम। अब उसने क्या कहा, अपनी बातों में उसने बताया तो यहाँ क्या कह रहे हैं, जो उस पहली वाली कविता को इस कविता से जोड़कर बता रहा है कवि कि जैसे डॉक्टर प्राणों को ले लेता है, पैसे भी ले लेता है। अब वो कह रहा है कि डॉक्टर यहाँ सोच के घबरा रहा है, जनसंख्या जब कम होती है, कोई व्यक्ति मर जाता है तो क्या होता है, किस तरीके से वो डॉक्टर कह रहा है। डॉक्टर सोचता है कि चिताम प्रज्वलिता, एक चिता को, एक जब लाश को जैसे हिंदू रीति के अकॉर्डिंग जलाया जाता है तो उस चिता को जलते हुए देखकर डॉक्टर जो है, वैद्य, वो सोच रहा है कि ना तो मैं गया और ना ही मेरा भाई। मतलब डॉक्टर है तो डॉक्टर का भाई भी डॉक्टर ही होगा एक तरीके से, अगर एक फैमिली में सब एक जैसे प्रोफेशन में होता है तो डॉक्टर सोचता है ना मैं गया ना मेरा भाई, लेकिन ये किस तरीके से हो गया, मतलब कि ये किसके हाथ की सफाई, कस्य हस्त आलगव्यम, हाँ आलगवम। वो कह रहा है कि ये किसके हाथ की सफाई है कि ना मैं गया ना मेरा भाई, तो इस व्यक्ति को किसने मारा। इस बात को सुनकर सब फिर से हंसने लगे कि ये कैसी हंसी की बात है कि डॉक्टर के कह रहा है कि ना मैं गया ना मेरा भाई, लेकिन ये किसके हाथ की सफाई कि ये, ये व्यक्ति कैसे मरा, क्योंकि हम ही लोगों को मारते हैं। तंदुली जो दूसरा है उसका नाम क्या है, तंदीलह, तुंदिलह, सॉरी तुंदिलह नाम है इसका। तुंदिल का मतलब होता है जो पेटू होता है, तोंद वाला। तंदुस्य उपरि हस्तम आवर्तयन, वो जो एक मोटा दूसरा कवि है, तीसरा वाला, वो क्या कर रहा है, अपने पेट के ऊपर हाथ फेरते हुए तन तुंदिल ओहम भो ममापि इदम काव्यम श्रूयताम जीवने धार्यताम च। उसने कहा रुको रुको, अपनी बात वो बताने के लिए कहने लगा। वो बोलता है पेट के ऊपर अपना हाथ फेरते हुए कि अरे मैं तो तोंदू हूँ, अपने आप को कह रहा है कि मैं तो तोंदू हूँ, पेटू हूँ, मेरा भी ये काव्य सुनिए, मम इदम काव्यम श्रूयता, मेरा भी सुनिए, और मेरा काव्य कैसा है, जीवन में अपनाइए, जीवने धार्यताम च, और अपने जीवन में अपनाओ। अब ये क्या कहना चाहता है वो देखो। उसने कहा कि परान्न, परान्न अन्नम, इसके अंदर परान पूरा न भी आएगा और अन्नम दो शब्दों का इसमें संधि है। परान अन्नम प्राप्य दुर्बुद्धे माँ शरीरे दया कुरु, परान अन्नम दुर्लभम लोके शरीराणि पुनः पुनः सर्वे पुनः अट्टाहसम कुर्वन्ति। इसने और हंसी की बात की जिस पे लोग और ज़्यादा हंसने लगे। तो इसने क्या हंसी की बात की, उसने कहा पराया भोजन पाकर शरीर पर दया मत कर।
परान अन्नम मतलब पराए भोजन को देखकर अपने शरीर के ऊपर दया माँ कुरु, मत कर, माँ का मतलब नहीं, मत कर। परान अन्नम यानी कि जो पराया भोजन है वो तो दुर्लभ है, बहुत ही बार बार नहीं मिलता, संसार में दुर्लभ है। शरीर तो बार बार मिलते हैं लेकिन भोजन बार बार नहीं मिलता। इस बात को सुनकर सब और ज़्यादा हंसने लगे कि ये व्यक्ति और भी हंसी की बात कह रहा है कि जो आ, हमें अननेसेसरी कहीं से जैसे बिन बुलाए खाना मिल जाता है या दावत मिल जाती है या कोई हमें खाने के लिए पूछ लेता है तो उस खाने को मना मत करो क्योंकि शरीर तो बार बार मिल जाएगा, हम फिर से जन्म ले लेंगे लेकिन खाना बार बार नहीं मिलेगा। इस बात पर फिर से सब लोग हंसने लगे। चार्वाकः एक और कवि है, फिर वो खड़ा हुआ और उसने अपनी बात को कहना शुरू किया। उसने कहा, आम आम शरीरस्य पोषणं सर्वथा उचितम एव यदि धनं नास्ति तदा ऋणं कृत्वापि पौष्टिक पदार्थ एव भोक्तव्य तदा कथयति चार्वाक कवि। उसने और भी हंसी की बात कही। उसने कहा हाँ हाँ ठीक है, वो सारी बातें तो ठीक है, डॉक्टर और वैद्य की खाने की बात भी ठीक है, लेकिन उसने कहा शरीर के पोषण के लिए सब कुछ उचित है, अपने शरीर को अच्छा बनाए रखने के लिए, उसकी देखभाल करने के लिए सारी चीज़ें उचित हैं। कौन सी कौन सी बातें? उसने कहा यदि धन नहीं है, उसने कहा यदि हमारे पास धन नहीं है, पैसे नहीं है, तब ऋण लेकर, तदा तब ऋण मतलब उधार लेकर पौष्टिक पदार्थ एवं भोक्तव्य। उसने कहा अगर हमारे पास पैसे नहीं है तो हमें क्या करना चाहिए? उधार लेकर अच्छा अच्छा खाना खाना चाहिए। तथा कथयति चार्वाक कवि। तो उसने कहा कि जब ये सारी ये हमें उधार लेकर खाना चाहिए, इसलिए कवि चार्वाक कहता है, अपने आप को कह रहा है कि कवि चार्वाक कहता है, क्या कहता है वो इस पंक्ति में बताया गया। यावत् जीवेत सुखम जीवेत ऋणम कृत्वा धृतम पिबेत। धृत बोला गया है घी को। तो उसने बोला कि जब तक जियो तब तक उधार हमें लेते रहना चाहिए। और उसने बताया कि उधार लेना चाहिए, साथ में उसने ये भी कहा कि और घी पीते रहना चाहिए। उसने कहा तो कर्जा लो और घी पियो, उधार लो और घी पियो। ये एक कहावत की तरह है कि उधार ले लेकर खाना मतलब हमें अच्छा अच्छा अगर खाना है तो उधार लेकर भी खाओ, उधार लो और घी पियो, मतलब घी को रिलेट किया गया अच्छी अच्छी चीज़ों से। तो इस पर और लोग हंसने लगे। श्रोतारः तर्हि ऋणस्य प्रत्यर्पणम कथम। तो जो सुनने वाले हैं उन्होंने कहा तो फिर कर्जा कैसे लौटाया जाए? चलो ठीक है, पहले हंसे और बोला कि ठीक है उधार लेके खाना चाहिए और अपने शरीर को पोषण देना चाहिए, घी पीना चाहिए, लेकिन जो कर्जा है वो कैसे लौटाया जाएगा? चारवाक, जो चारवाक कवि है उसने बोला, श्रूयताम मम अवशिष्टम काव्यम। एक और बात उसने कही, धृतम पीत्वा श्रम कृत्वा ऋणम प्रत्यर्पेत जनः। उसने कहा कि मेरी दूसरी बात सुनो, दूसरी कविता ये है कि सुनो, शेष काव्य मेरा क्या है, घी पीकर परिश्रम करो, घी पी करके श्रम मतलब काम करके ऋण को हमें क्या कर देना चाहिए, चुकाना चाहिए। जनरली जो नॉर्मली बात क्या है, हमें मेहनत करनी चाहिए फिर अच्छा खाना चाहिए अपने मेहनत की कमाई से। लेकिन यहाँ क्योंकि सब कुछ हंसी मजाक में हो रहा है तो यहाँ बताया गया कि पहले उधार लेकर घी पी लो, मोटे ताज़े हो जाओ, फिर मेहनत करो और मेहनत करके वो पैसे चुका दो। काव्य पाठ श्रवेण उत्प्रेरितः एकः बालकः अपि आशु कवितां रचि रचयति हा हासपूर्वकं च श्रावयति। जब ये सारी बातें हो रही थी तो इसके बीच में क्या हुआ, एक बच्चा खड़ा हुआ प्रेरणा से और प्रेरित होकर, मतलब प्रेरणा के साथ एक बच्चा खड़ा हुआ और अपनी एक उसी वक्त तुरंत, आशु कविता का मतलब कि उसी वक्त तुरंत एक छोटी सी कविता बनाई और हंसते हुए सुनाने लगा। उन चारों कवियों के अलावा एक बच्चा खड़ा हुआ और वो अपनी कविता सुनाने लगा। उसने क्या सुनाया, बालक बोलता है, श्रूयताम श्रूयताम भो ममापि काव्यम, सुनो सुनो आप सब लोग मेरी भी कविता को सुनो। तो उस बच्चे ने क्या बोला, उसने कहा कि अब मैं अपनी कविता सुनाता हूँ। उसने कहा, गजाधरम कवि च एव तुंदिलम भोज्य लोलुपम कलांतक तथा वैद्यम चार्वाकम च नमाम्यहम। उसने ऐसी कविता सुनाई कि और ज़्यादा हंसी आने लगी। उसने कवियों का नाम लिया, उसने बोला कि कवि जो गजधर है और कवि तुंदिलम जो तुंदिल है जो पेटू था वो, और वो कौन था, भोजन का लालची पेटू, उस कवि का नाम लिया और कालांतक कवि का नाम लिया और वैदिक चार्वाक का भी नाम लिया। इन चारों के नाम लेकर उसने कहा कि इन सब कवियों को मैं नमस्कार करता हूँ। और काव्यम श्रावयित्वा हा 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 इति कृत्वा हसति अन्ये चापि हसन्ति सर्वे गृहं गच्छन्ति। उसने कुछ और मजाक नहीं बोला, उनने उसने कवियों का ही मजाक करके बोल दिया कि मेरी ये कविता है कि इन चारों कवियों को मैं नमस्कार करता हूँ और हंसने लगा, क्योंकि उन्होंने इतनी हंसी की बात कही तो हम कहते हैं ना कि हाँ भाई आपको तो नमस्कार है, क्योंकि वो कुछ भी ऐसी बात बोल देते हैं कि जो हमें समझ से बाहर होती है या हंसी मजाक से रिलेटेड। तो इसी तरीके से उस बच्चे ने उनको बोला और उनको इस तरीके से बोल के हंसने लगा और सभी लोग हंसते हुए अपने अपने घर को चले गए। तो ये हास्य कविता का अध्याय हमने कंप्लीट किया। अब है इस पाठ के शब्दार्थ। शब्दार्थ में है अध का मतलब नीचे, कोलाहलम शोर, काव्य हंतारः काव्य को नष्ट करने वाले, खत्म करने वाले, काल यापका समय बर्बाद करने वाले, धुरंधरा श्रेष्ठ अग्रणी, एही आइए या आए, करतल ध्वनिना तालियों से, अरसिकेभ्य जो नीरस लोग होते हैं जिनमें रस नहीं होता है, स्वकीयम अपने, मादृशा मेरे जैसे, हस्तलाघवम हाथ की सफाई, तुंदस्य तोंद के, आवयर्तन फेरता हुआ, धार्यताम धारण करें, परान्नम दूसरों के अन्न को, पौष्टिक पुष्टि देने वाला, प्रत्यर्पण लौटाना, अवशिष्टम बचा हुआ शेष, उत्प्रेरित प्रेरित होकर, श्रावयति सुनता है, और भोज्य लोलुपम खाने का जो लोभी होता है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने पाठ चार का अनुवाद कर लिया है और ये अनुवाद आप फिर से इसको पढ़ें और सुनें ताकि आपको ये पूरा अध्याय समझ में आ जाए। इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और जो इसके अभ्यास कार्य का नेक्स्ट वीडियो है वो आप उसको प्लेलिस्ट में देख लीजिए। Thank you.